शेख मेरा सवाल ये है कि Sunnat E Muakkadha छोड़ना गुनाह है क्या?
जी, फरमाएँ भाई क्या सवाल है?
Sunnat E Muakkadha छोड़ना गुनाह है क्या, ये सवाल है आपका?
जी। जी, जी, शेख।
<clears throat> देखिए भाई, Sunnat E Muakkadha,
जैसे ज़ोहर का Sunnat E Muakkadha छोड़ दिया तो वो गुनाह है?
जी जी बिल्कुल सवाल वाज़ेह है आपका।
वाज़ेह।
आ, Sunnat E Muakkadha छोड़ना गुनाह नहीं है, सिर्फ इस सूरत में गुनाह है कि कोई आदमी उस Sunnat E Muakkadha को हल्के में ले रहा है। बहुत सारे लोग कहते हैं मुझे इसकी जरूरत नहीं है, मैंने वाजिब पढ़ लिया, मुझे इसकी जरूरत नहीं है।
जी।
अपनी बेनियाजी का, अपने इस्तिग़ना का इजहार कर रहा है, उसका, उसकी तौहीन कर रहा है, उसका इस्तिग़फ़ाफ कर रहा है या उसका इनकार कर रहा है कोई, तो ये गुनाह है। बल्कि अगर कोई इनकार कर रहा है तब तो ये कुफ्र के दर्जे तक पहुंच जाएगा। लेकिन किसी आदमी को उसकी सुन्नियत का, अ, जो है एतराफ है, उसे मालूम है, उसके फजल का एतराफ है, उसके बावजूद वो सुस्ती में नहीं पड़ रहा है, तो वो गुनहगार नहीं है।
मुसलसल तारिक सुन्नत भी गुनहगार नहीं होगा शेख, मुसलसल छोड़ रहा है वो कंटिन्यू।
देखिए, आ, बहुत सारे उलमा ने, जिनमें गालिबन इमाम अहमद इब्न हम्बल भी हैं, अगर कोई मुसलसल Sunnat E Muakkadha छोड़ रहा है तो कहते हैं कि वो आदमी फ़िक़ा नहीं है, उसकी गवाही कबूल नहीं करेंगे।
जी।
लेकिन गुनहगार होने की बात किसी ने भी नहीं कही है। देखिए, सुन्नत की जो तारीफ है, अगर आप उसूल फ़िक़्ह में जाएंगे तो सुन्नत की तारीफ ये है कि मा युसाबु फ़ाइलुहु वला युआक़बु तारिकुहु, तो सुन्नत का छोड़ने वाला उसके एतराफ के साथ गुनहगार नहीं है।
जी।
लेकिन अगर कोई मुसलसल छोड़ रहा है तो बहुत बड़ा महरूम शख्स है वो। और एक बात यहां और मैं अर्ज कर दूं, ये देखिए, आप शरई मसाइल मुझसे पूछ रहे हैं, इसलिए जो सही जवाब है वो देना जरूरी है मेरे लिए।
जी।
लेकिन मैं ये इस बात की दावत नहीं दे रहा हूं अपने नाजरीन को कि Sunnat E Muakkadha छोड़ना गुनाह नहीं है इसलिए आप छोड़िए, कोई मसला नहीं है। अगर आप Sunnat E Muakkadha छोड़ रहे हैं तो बहुत बड़ी महरूमी की बात है।
जी।
और ये तजर्बे और मुशाहदे में ये बात है कि जो आदमी मुसलसल सुन्नत छोड़ता है फिर बाद में वो फर्ज भी छोड़ने लगता है। ये जो है मुशाहदे में है बात।
जी।
एक और बात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है <clears throat> कि <clears throat> जब बंदा क़यामत के दिन आएगा तो सबसे पहले जिस चीज के बारे में उसका हिसाब किताब होगा वो क्या होगी? नमाज।
नमाज़।
जब नमाज हिसाब किताब उसका होगा, अगर उसकी नमाजें मुकम्मल हैं, सब कुछ ठीक ठाक है, कोई कमी नहीं है, तब तो अच्छी बात है। लेकिन अगर कहीं पर कोई कमी हुई तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों से कहेगा कि इसके नामे अमाल में देखो क्या इसके पास सुन्नत नमाजें हैं। अब अगर उसके पास सुन्नत नमाजें हैं, उसकी फर्ज नमाजों में कमी वाक़े हुई है कहीं पर, कमी से मुराद जैसे खुशू खुजू में कमी है या किसी भी तरह का नक्स है फर्ज नमाजों में, तो सुन्नत नमाजों के जरिया से उस आ, कमी को पूरा कर दिया जाएगा।
जी। जी।
और ये बात भी याद रखें कि हम में से हम इंसान हैं, हमसे गलतियां होती हैं, जो इबादतें हम करते हैं उनमें भी हमसे गलतियां होती हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि इन रजुला लयंसरिफु मिन सलातिही, एक आदमी नमाज पढ़ के लौटता है, जब वो नमाज पढ़ के लौटता है तो उसे उसकी नमाज में से एक बटे दस सवाब मिलता है। एक दूसरा आदमी है उसे एक बटे नौ मिलता है। इसी तरह आप बताते गए, आपने आखिर में कहा एक आदमी है जिसे आधा मिलता है। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि नमाज में हमसे कोताहियां वाक़े होती हैं। तो क्या हमें यकीन है कि हम हमसे नमाज में कहीं कोई कोताही नहीं होती है? नहीं, हमें यकीन नहीं है। हमें इस बात का एतराफ है कि हम इंसान हैं, हमसे गलतियां होती हैं। तो अगर हमसे ये गलतियां होती हैं और हमारे पास सुन्नत नमाजों का जखीरा है, तो ऐसी सूरत में हमारी ये गलतियां उन सुन्नत नमाजों के जरिए पूरी कर दी जाएंगी। तो कौन इंसान नहीं चाहेगा कि अगर फराइज में हमसे कोताही हुई है तो हम हमारे पास सुनन और नवाफिल का भी अंबार होना चाहिए ताकि वो कमी और कोताही दूर हो जाए। इसलिए हमारे इस जवाब का ये मतलब आप हरगिज ना लें कि सुन्नत नमाज छोड़ने से गुनाह नहीं है, लिहाजा सुन्नत नमाज छोड़ते रहो। ये बहुत बड़ी महरूमी है, आप छोड़ते रहेंगे तो बाद में आप फराइज भी छोड़ने लगेंगे।
हुँ, हुँ। जी। जी, जज़ाकल्लाहु खैर शेख। अच्छा शेख आपने ये तो बता दिया, लेकिन ताकीदी तौर पर एक और एक मर्तबा कि वो फ़र्ज़ नमाज़ की जो पूरी की जाएगी शेख, फ़र्ज़ नमाज़ छोड़ी हुई अगर है तो वो भी पूरी होगी? क्या सिर्फ़ जो कोताही कमी हुई है वो पूरी होगी?
देखिए हदीस के अंदर इसकी सराहत मौजूद नहीं है, लेकिन हम अल्लाह ताला से तवक्को रखते हैं कि अगर हमसे नमाजें छूटी हैं, छूटना भी कोताही ही है, छूटना भी कोताही है, तो हम ये उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका जब्र भी उसके जरिए से आ, कर देगा।
<clears throat> जी, जी, जी। इंशा इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। तो ये तो बहुत बड़ी खुशखबरी है और बहुत बड़ी चीज़ है शेख। अल्लाह ताला हम तमाम को सुन्नतों की पाबंदी करने की तौफ़ीक दे।
बिल्कुल ये सुन्नत, ये सुन्नतों सुन्नत की ये फजीलत है।
जी, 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 बिल्कुल। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फ़ीकुम।